असलाम लेकुम विल्कम बैक टो मैं चैनल आज मैं आपके साथ स्ट्रॉबरी केक किस तरह से आप बिल्कुल बिना जहन्जट कोई महनत के आप असानी से घर पर बना सकते हैं वह भी बिना टाइम वेस्ट के आसानी से एक ही बर में आपका केक जब दसा त्यार हो जाएगा आपके आपके टीमने स्ट्रॉबरी का सीरफ मेरा मेरा बहुत मीठा इसलिए शूगर कम कर दिया है और इसे इसे नापके वट कर लगेगा ट्वेक बहुत ज्यादा इंग्रिटिएंच कि भी जूरूत नहीं है और मिंटो में आपका केक त्यार हो दाएगा ये किसी वग्द इसे अच्छी तरह से फेट लेंगे मिक्सी में इस तरह से मैंने एग और चीनी को अच्छी तरह से फेट लिया है कि इतना जबरतस्ता ज्यादा महनेत की ज़त नहीं हुई आप लोग एक लेक्स बनाना चाहते हो तो इसके जगा आप लोग एक बॉल इस तरह से भरके दही ले सकते हैं और वन टिवल स्पून विनेगर इसमें लगे आड़ हो जागा अंडा अब इसमें मैंदा लिया है डेड़ कप उसे आड़ करते जाएंगे थोड़ थोड़ डालत अब इसमें दूद आड़ करेंगे थोड़ा थोड़ा करके दूद आड़ करते जाएंगे इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स करना है एक ही साट से घुमाना है और इसे भी से कट करते जाएंगे इस तरह से बना के देखिए स्ट्रॉबरी केक बहुत जबदस लगेगा बहुत मज़े गदार्थ सा तयार होगा आपका भी और बिल्कुल सॉफ्ट और स्पॉंजी रहेगा अब इसमें वन टीए स्पून भरके बेकिंग पॉडर वन बैफो टीए स्पून बेकिंग सोडा मीठे को बैलेंस करने के कई यह और इसे भी अच्छी तास से मिक्स करें इस कितना जबर्दस किलर हो गया इसका शूगर सीरप के हिसाब से एड़ कीजेगा कभी कभी शूगर जो रहिभी चिपाता बहुत जादा मीठा होता है तो आपका केक बहुत जादा मीठा हो जाएगा उसके हिसाब से इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे, 1-2 cup जो वायल लेकर रखा है उसे mix कर देंगे और यह मैं vanilla essence add कर लेंगे, अगर आपके पास strawberry essence हो तो आप उसे add किजेगा उससे taste और जबरदस आजाएगा, मेरे पास खतम हो गया था इसले मैं vanilla essence add कर लेंगे इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे, बस तेल लास्ट में इसलिए mix कर रहे हैं इससे बहुत जबरदस और soft आपका cake त्यार होगा वायल आप चाहते तो पहले भी add कर सकते हैं लेकिन बाद में add करने से cake बहुत नर्म मुलायम सा soft से त्यार होता है इसे अच्छी तरह से mix करते जाएंगे जब तक की वायल अच्छी तरह से mix नहीं हो जाएं मैंने पतीले को गरम करने के लिए preheat के लिए अगर आपको microwave में बनाना है तो आप microwave को भी 10-15 मिनिट के लिए preheat कर लेंगे उसके बाद इससे बनाएंगे अच्छी तरह से mix कर लीते यह अठी तरह से mix कर लेते हैं यह इच्छी तरह से mix हो गया है और इस तरह का टिक्चर रैना चाहिँ इसका पातला नहीं बहुँ जादा गाडा नहीं मैंने बेकिंग ट्रेल लिया और इसमें वाइल ग्रिस किया था उसके उपर मैदा के डस्टिंग कर लिए कि अच्छी तरह से या आप बटर पेपर भी रख सकते हैं इसमें इस तरह से डालते जाएंगा या इस्तर तरह से केक बनाईएं बहुत आसान j omdat मैं आपका इस्पॉंज बिलकुल जबरदस्था त्यार होगा या टी टिम केक बोल सकते यह आपको गोल में बनाना है जो शेप में बनाना पीसे बनाई है बहुत जबरदस्ता एक वार में आपका तैयार होगा और बहुत ज्यादा मेहनत की भी जरूत नहीं जंजट की नहीं रेडिमेट सिरॉप मिलता है उसे लाईए और इस तरह से स्ट्रॉबरी केक बनाईए इस प्रेहित हो गया है है अब इस तरह से बेक इसमें डाल गें नीचे मेनी जाली रखा है केर नीचे डाय्रे कम लिए इस तरह से 25 टुन 25 नियटा भा इसे दीमेट पर बेक करना है और बेच में चेक कर लेंगे कि ऐस बढ़ा है है या नहीं हो गास लिए दिटीमा करते है और तरह से कोई नाइफ लेंगे एदम चिकनी नाइफ हो रही है बिल्कुल अच्छी तरह से यह पक चुका है इसे ठंडा होने देते हैं उसके बाद इसे डिमोल करेंगे बहुत जबरदस सा स्ट्रावरी केक बनके तयार हो गया है इसे बनने में लग बग एक घंटा लग गया क्योंके स्ट्रावरी सीरप मैं डाला था इसलिए टाइम थोड कि देखें कितना जबरदस है यह इसे कट करके देखती हूं कि कितना जालिदार सॉफ्ट केक बिल्कुल तयार हुआ है कितना सॉफ्ट केक है कि मज़ेदार सा स्ट्रावरी केक बिंटों में तयार कोई मैंनत नहीं और कोई जंजट नहीं कि इस तरह से मैंने स्ट्रावरी केक लिया है और इस तरह से स्ट्रावरी का सिरप इस तरह से देते वाद किसी को सर्फ करें बहुत जबरदस बहुत मज़े का लगता है कि कितना कितना जबर्दस और साथ ही इसके उपर चॉकलेट सिरप कितना जबर्दस मज़ेदार सा केक बनके बिलकुल रेड़ी है रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर करें और इस तरह से सर्फ करें बहुत जबर्दस लगता है बहुत मज़ेगा लगता है चीट करके सब्सक्राइब और ज्यादा टेस्ट लगता है थैंक यू फॉर वाचिंग